हेलो एवरीवन, आज का जो मेरा सेशन है वो CUET के लिए है। इसमें जो 22 का एग्जाम होने वाला है उसके ऊपर जो टेस्ट सीरीज जो आप लोग चाहते थे कि सर कोई टेस्ट सीरीज या कोई ऐसा क्रैश कोर्स हो जो कम समय में हमारे सिलेबस को कवर करे और हम टेस्टिंग से अपने आप को समझ पाए। तो मैं सबसे पहले तो ये बता दूँ कि निमसेट के बाद एक अच्छा एग्जाम है, क्योंकि इसमें लगभग 55 यूनिवर्सिटी अब तक जुड़ चुकी है और आगे भी जुड़ती जाएगी। आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन कर लिया होगा, नहीं करा तो तुरंत ही रजिस्ट्रेशन करें। इसके अलावा रजिस्ट्रेशन के बाद भी जो यूनिवर्सिटी जुड़ेगी उनके लिए भी आप एलिजिबल होंगे, पर रजिस्ट्रेशन तक जितनी यूनिवर्सिटी आप उन सबको मार्क कर सकते हैं। तो अभी जो मेरा सेशन है वो स्पेशली कंप्यूटर साइंस वाले स्टूडेंट के लिए, यानी कि बेसिकली जिनका की कोड 26 है और जो कि एमसीए करना चाहते हैं, उन लोगों के लिए आज का सेशन है। तो इसमें दो कोर्सेज को हम लॉन्च कर रहे हैं, एक क्रैश कोर्स है और एक क्रैश कोर्स टेस्ट सीरीज है। अब इसका क्या मतलब है मैं बताता हूं। सबसे पहले तो जैसे ही हम कॉमन यूनिवर्सिटी के एग्जाम पे जाते हैं तो आपने इंफॉर्मेशन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको इंफॉर्मेशन बुलेटिन मिलेगा और इसके अलावा सिलेबस मिलेगा। अभी अभी CUET का सिलेबस भी चेंज हुआ है और अब लगभग निमसेट जैसा सिलेबस है, पर पैटर्न में थोड़ा सा चेंज है। तो क्या पैटर्न है मैं बताता हूं आपको। आप देखिएगा, सबसे पहले आपका जो कोड है वो है पीजीक्यूपी, है ना, 26। पीजीक्यूपी 26 कोड के लिए यहां पर लिखा 0 से 9 से लेकर 37 तक। इंपॉर्टेंट बात, दो पार्ट है। अभी इन्होंने सिलेबस चेंज करने के बाद ये क्लियरिटी नहीं दी है कि सेक्शन ऐसे ही रहेंगे, पर अभी हम ये मान के चलते हैं और मान लीजिए एक भी कर दिया तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो जो सेक्शन ए है इसमें 25 क्वेश्चन होंगे और सेक्शन बी जो है उसमें 75 क्वेश्चन होंगे। इन ऑल पेपर 100 मार्क्स का होगा, 100 क्वेश्चन का होगा। और सेक्शन ए में basically English, reasoning, mathematical skill, quantitative aptitude और जनरल अवेयरनेस को कवर किया जाएगा। और पार्ट बी जो है डोमेन नॉलेज का मतलब हुआ कि आप जिस सेक्शन में जा रहे हैं, पर ऑलमोस्ट जो सेक्शन बी है और सेक्शन ए है वो एमसीए वालों के लिए ऑलमोस्ट सेम है। तो हम जैसे ही पूरे सिलेबस की तरफ जाएंगे तो पूरे सिलेबस को अगर हम देखें तो तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन, आप में से कई लोगों ने मुझसे पूछा भी है कि सर वो पहले जो पिछले साल सिलेबस था उसमें कंप्यूटर का पोर्शन बहुत बड़ा था, अब नहीं है। तो लेटेस्ट सिलेबस के हिसाब से अगर हम बात करें तो तीन सेक्शन में इन्होंने डिवाइड किया। एक सेक्शन ये पूरा रीजनिंग का है, एक सेक्शन जो है वो पूरा मैथमेटिक्स का है। अब मैथ्स के सेक्शन को अगर ध्यान से देखें तो कुछ टॉपिक के नाम नहीं है, लाइक बाइनोमियल थ्योरम का नाम नहीं है या कॉम्प्लेक्स नंबर का नाम नहीं है ऐसे, पर ऑलमोस्ट पूरा सिलेबस है मैथ्स का। और मैथ्स के सिलेबस के अलावा कंप्यूटर का सिलेबस है और कंप्यूटर के सिलेबस में भी कंप्यूटर के सिलेबस में भी कन्वर्जन और बेसिक कंप्यूटर का सिलेबस है। अब इस तरह से अगर हम देखें तो इसमें लगभग 100 क्वेश्चन जो आने वाले हैं उसके बारे में मैं थोड़ी आपसे बात करूंगा कि एक सेक्शन हो गया 25 क्वेश्चन का और एक सेक्शन ये हो गया। हो सकता है कि ये थ्री पार्ट में 25, 25, 25 डिवाइड कर दें, हो सकता है किसी, हो सकता है बाई चांस कि मैथ्स के क्वेश्चन 45 आ जाएं, 40 आ जाएं, हो सकता है कंप्यूटर के कम आए, हो सकता है रीजनिंग के कम आए, ये कुछ नहीं कहा सकता, जा सकता। तो impetus gurukul ने जो टेस्ट सीरीज तैयार करी है वो आपको एक इस तरह की टेस्ट सीरीज मिलेगी जिसमें कि आपको हर तरह के टेस्ट पेपर्स मिलेंगे और हम लोग वीक में तीन टेस्ट पेपर रखेंगे और इसके एग्जाम डेट अभी नहीं आई है, पर टेंटेटिव मैं बोलूं तो जुलाई एंड या अगस्त में एग्जाम होने के चांस है। तो अभी भी हमारे पास एक से डेढ़ महीने हैं। तो इस टेस्टिंग के थ्रू आप अपने आप को देख पाएंगे कि आप कहां असिस्ट कर रहे हैं। मार्किंग स्कीम क्योंकि इसकी रहेगी फोर आर माइनस डब्ल्यू, निमसेट जैसी नहीं रहेगी। जैसे निमसेट में क्या होता है कि मैथ्स का वेटेज ज्यादा होता है, फिर कंप्यूटर का, फिर रीजनिंग का और फिर इंग्लिश का। यहां पर ऐसा नहीं है, हर क्वेश्चन के फोर मार्क्स मिलेंगे और नेगेटिव मार्किंग वन की होगी। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपका बाई चांस मैथ्स वीक है तो आप कंप्यूटर और रीजनिंग से स्कोर कमा सकते हैं, अगर आपका रीजनिंग वीक है तो मैथ्स और कंप्यूटर से कमा सकते हैं, अगर आपका कंप्यूटर वीक है तो आप मैथ्स और रीजनिंग से कमा सकते हैं। ये प्लस पॉइंट है। और दूसरा वेटेज इक्वल है, तो ये प्लस पॉइंट है। तो हम लोगों ने जो टेस्ट सीरीज तैयार करी है उसमें प्लान ये है कि आपको हर तरह के टेस्ट दें इक्वल वेटेज के साथ, कभी किसी सेक्शन का ज्यादा रखेंगे, कभी किसी सेक्शन का कम, उससे आप अपने आप को सही तरह से असेस कर पाएंगे। तो एक तो हुआ टेस्ट सीरीज, और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आप वो टेस्ट सीरीज कैसे लेंगे मैं बताता हूं। आपको live dot impetus gurukul dot com पे जाना है। जैसे ही आप वहां जाएंगे तो CUET 22 लिखा हुआ है, इसमें दो चीज दिखेंगी, एक टेस्ट सीरीज और एक क्रैश कोर्स। सबसे पहले मैं बताता हूं कि क्रैश कोर्स क्या है। क्रैश कोर्स का मतलब है कि क्विक रिवीजन, इसमें live classes test paper analysis की होंगी और जो बाकी टॉपिक्स हैं जो आपने सिलेबस देखा, मैथ्स, रीजनिंग और कंप्यूटर, इनके आपको रिकॉर्डेड वीडियो मिलेंगे। बिकॉज अगर लाइव के थ्रू पढ़ाने की कोशिश की जाएगी तो ये पॉसिबल नहीं है कि आपका सिलेबस कंप्लीट हो। दूसरी बात, हो सकता है आपका मैथ्स अच्छा हो गया पर रीजनिंग नहीं हुआ, हो सकता है आपका रीजनिंग तो हो चुका है पर आपका मैथ्स नहीं हुआ या कंप्यूटर। तो आपको जो पढ़ना है, जब लाइव क्लास होती है तो फिर जो आपको पढ़ना है वो नहीं कर सकते, इसलिए इसमें आपको रिकॉर्डेड क्लास मिलेगी, ऑलरेडी डाल दी और इसमें ऐड होती जाएंगी। तो उससे ये होगा कि जिन टॉपिक पे आपका कमांड नहीं है या जो टॉपिक आपने बिल्कुल नहीं पढ़े उसका एक आप शॉर्ट टर्म में रिवीजन कर लेंगे। इसकी फी बहुत ही नॉमिनल रखी गई है, वो भी डेटा चार्जिंग फी है। तो आप इस कोर्स के थ्रू अपने सिलेबस को कवर कर पाएंगे एक मिनिमम टाइम में। और इसके अलावा इस क्रैश कोर्स टेस्ट में, CUET क्रैश कोर्स में टेस्ट सीरीज भी इंक्लूड रहेगी, यानी इसमें test series plus short videos रहेंगे जिससे आप अपने हिसाब से टॉपिक्स को कवर कर सकते हैं। अगर आपको मान लीजिए 50% मैथ्स आती है तो उसका क्विक रिवीजन कर लीजिएगा, और 50% नहीं आती उसको देख के कर सकते हैं, या कंप्यूटर नहीं आती तो कंप्यूटर देख सकते हैं, रीजनिंग नहीं आती तो रीजनिंग देख सकते हैं। पर अगर आपका सिलेबस अच्छे से कवर हो चुका है, मान लीजिए ऑलरेडी मान लीजिए कि आपने ऑलरेडी सिलेबस अच्छे से कवर कर रखा है और आपको लगता है केवल टेस्टिंग की जरूरत है, तो आप फिर इसकी टेस्ट सीरीज पे जा सकते हैं। इसका भी बहुत ही नॉमिनल चार्ज है और इसके, इसमें आपको केवल टेस्ट पेपर मिलेंगे। क्रैश कोर्स में टेस्ट पेपर और टॉपिक्स की थियरी मिलेगी और इसमें केवल टेस्ट पेपर मिलेंगे। और इस टेस्ट पेपर में आपको प्रिंटेड सॉल्यूशन होगा, जो कुछ पेपर के लाइव सॉल्यूशन होंगे तो वो इसमें भी मिलेंगे और उसमें भी मिलेंगे। अच्छा, इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बच्चे पूछ सकते हैं कि सर मैजिकल कोर्स वाले को एक्सेस कंटिन्यू रहेगा कि नहीं। मैं एक बात क्लियर कर दूं, मैजिकल कैप्सूल कोर्स जो था वो निमसेट का प्लान का कोर्स था और उसकी ड्यूरेशन अपने आप ही निमसेट के एग्जाम के बाद चली जाएगी। तो अगर आप CUET का एग्जाम दे रहे हैं, वैसे भी इसके पैटर्न में 100 क्वेश्चन होंगे, थोड़ा सिलेबस में वेरिएशन है, अलग ढंग से इसकी मार्किंग स्कीम है, निमसेट की मार्किंग स्कीम अलग थी। तो आप लोग अगर मैजिकल कोर्स वाले हैं तो आपको इस कोर्स को अलग से लेना होगा, क्योंकि बहुत ही नॉमिनल इसकी फी, दोनों कोर्सेज की फी ऐसी रखी जो डेटा चार्जिंग आएगा वही आपसे लिया जा रहा है। तो आप इस कोर्स से जुड़ सकते हैं और इस कोर्स की वैलिडिटी रहेगी जब तक 22 का CUET एग्जाम नहीं हो जाए, चाहे फिर वो जुलाई एंड में हो, चाहे फिर वो जुलाई एंड की जगह अगस्त में हो, जब तक एग्जाम नहीं होता है जब तक ये कोर्स चलता रहेगा और इसमें आपको रेगुलर पेपर मिलते जाएंगे। और पेपर को, क्योंकि आप जानते हो impetus gurukul की टेस्ट सीरीज है, तो हर लेवल पे आपको तैयार किया जाएगा और उसका बेनिफिट दिखेगा। तो आप जितनी जल्दी हो सकता है ज्वाइन कर लीजिए। ऑलरेडी जब से ये टेस्ट सीरीज बनी है Website पर, उसके बाद से बच्चों ने लेना चालू कर दिए और इसका टेस्ट इसी संडे से स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ Website का लिंक भी, पर मैं बता भी रहा हूं, live dot impetus gurukul dot com पे जाके आप इस टेस्ट सीरीज से जुड़ सकते हैं और जो संडे को टेस्ट पेपर है उधर से आप देना चालू कर सकते हैं। यदि आप निमसेट का एग्जाम दे रहे हैं, कुछ बच्चे ऐसे भी हैं क्योंकि इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया 50% का है, कुछ बच्चे जो एलिजिबल नहीं है निमसेट के वो संडे से स्टार्ट करें। अगर आप निमसेट एलिजिबल हैं तो आप निमसेट के एग्जाम के बाद फिर आप जो संडे का टेस्ट है वो दे सकते हैं। तो इस तरह से आप इस टेस्ट सीरीज से जुड़ सकते हैं। Thank you and all the best.